Hello guys, आपका हमारे YouTube channel Stock with Deep by ChetiLal Financial Services में फिर से स्वागत है। कीप इन्वेस्टिंग कीप ग्रोइंग। अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको आने वाली नोटिफिकेशंस के बारे में भी यहाँ पे पता लगता रहेगा। साथ ही हम आपको बता देना चाहते हैं, आज के दिन का पहला वीडियो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट जो वीडियो है वो अभी तक चैनल के ऊपर अपलोड हो चुका है, जिसमें देखिए बिल्कुल सरल भाषा में जो आज आरबीआई ने रेपो रेट में जो बढ़ा बढ़ोतरी की है 0.50% के साथ में, तो उसमें जो है जो है उस चीज़ के अंदर देखिए किस किस सेक्टर को जो है प्रॉफिट आने वाला है, किस किस सेक्टर को यहाँ पे फ़ायदा होगा और किस किस सेक्टर को यहाँ पे दोस्तों नुकसान होगा। ये बिल्कुल सरल भाषा में यहाँ पे समझाया गया है, तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो ये आपके लिए रहने वाला है। अगर आप स्टॉक मार्केट के अंदर इन्वेस्ट करते हैं तो इस वीडियो को चैनल के ऊपर आप जाके ज़रूर देखें। हम बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर Nifty 50 के बारे में। तो देखिए अगर आज की मार्केट की बाजार की बात कर लेते हैं तो देखिए जो क्लोजिंग हुई है वो लगभग 0.37% के साथ में एक नेगेटिव क्लोजिंग हमें यहाँ पे होते हुए दिखाई दी है। वहीं अगर मैं बात करता हूँ पॉइंट्स में तो 60 पॉइंट के साथ क्लोजिंग हुई है 16,356 के आसपास। तो देखिए जैसे ही रेपो रेट जो आरबीआई गवर्नर है मिस्टर शशिकांत दास, तो उन्होंने जैसे ही देखिए अनाउंस करना स्टार्ट किया क्या क्या जो है बदलाव किए जा रहे हैं और रेपो रेट में कितना जो है आ, कितने बीपीएस पॉइंट से जो है रेपो रेट को बढ़ाया गया है, तो जैसे जैसे उन्होंने अनाउंस करना स्टार्ट किया तो वहाँ पे मार्केट खुलते ही देखिए पहले तो एक बार नेगेटिव चला गया था, यहाँ पे आपको क्लियर दिख रहा है। उसके बाद जो है थोड़ी सी बढ़त स्टार्ट हुई, क्योंकि देखिए सभी बैंकों को, क्योंकि देखिए यहाँ पे इशारा किया गया बैंकों की तरफ, ये ऑलरेडी मैंने पहले वाली जो वीडियो वहाँ पे भी जो है बताया हुआ है। तो देखिए जो बैंकों हैं, बैंक्स हैं, बैंक की तरफ इशारा किया तो वहाँ से क्या हुआ कि Nifty के अंदर एक अच्छी खासी रिकवरी हमें देखने को मिली, बैंक Nifty के अंदर भी रिकवरी देखने को मिली। लेकिन लास्ट तक आते आते अगर हम बात करते हैं तो लास्ट तक आते आते जो क्लोजिंग है ना वो हुई दोस्तों यहाँ पे 16,356 के आसपास। और इस टाइम पे अगर रिकवरी की बात करते हैं तो देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा लगभग यहाँ से बात करते हैं 16,333 से लेके जो रिकवरी आई दोस्तों वो आई यहाँ पे 16,492 तक की। लगभग हम कह सकते हैं 200 पॉइंट्स के आसपास की एक रिकवरी हमें यहाँ पे देखने को मिली, 150 से 200 पॉइंट के आसपास की। और अभी देखिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल के आसपास ही जो है बंद हुए हैं 16,400। देखिए बहुत ही क्रूशियस लेवल है। और देखिए अपसाइड मैंने बताया था कि 16,700 अपसाइड और डाउन साइड की अगर बात करते हैं तो 16,400। देखिए ये लेवल मैंने पहले भी बताए थे, ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल है। देखिए यहाँ से आप आ, मान के चल सकते हैं 80 से 100 पॉइंट, ये जो लेवल है ना, ये जो रेंज है, यानी कि देखिए सोलह हज़ार चार सौ से थोड़ा बहुत नीचे आएगा तो अस्सी से सौ पॉइंट और सोलह हज़ार सात सौ से ऊपर जाएगा तो अस्सी से सौ पॉइंट। तो ये जो चीज़ें ये रेंज मैंने पहले भी बताई थी, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल्स के आसपास जो है बाजार यहाँ पर ट्रेड कर रहे हैं। और देखिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे जो निकल के आती है वो आती है इवेंट। यहाँ पे जो रेपो रेट का आरबीआई का जो एक इवेंट था, देखिए ये पूरा का पूरा बाजार ने पहले ही जो है एक कंसिडर करके चला था बाजार कि भाई जो यहाँ पे ब्याज दरों के अंदर जो बढ़ोतरी होने वाली है वो 0.50% के साथ में 50 बेसिस पॉइंट के साथ में। तो देखिए ये जो चीज़ें है ना दोस्तों यहाँ पे क्लियर थी। और अब सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है कि देखिए अब जो इवेंट है ना वो यहाँ पे निकल चुका है। अब इवेंट निकल चुका है तो आगे अब बाजार में देखिए यहाँ पे जो एक हम कह सकते हैं ना बेस है वो ऑलरेडी बन चुका है। देखिए पहले भी देखिए किसी ने बहुत सारे जो बड़े-बड़े दिग्गज हैं, बहुत बड़े-बड़े जो ब्रोकरेजेस हाउस हैं, उन्होंने जो लेवल दिए थे वो दिए थे चौदह हज़ार तक के Nifty के, चौदह हज़ार तक के। देखिए अगर मान के चलो चौदह हज़ार का जो लेवल है वो अचीव भी हो जाता तो यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो देखिए अभी जो सभी के सभी शेयर्स के अंदर जो प्रॉफिट बुकिंग है वो है, या हम कह सकते हैं जो डिस्काउंट हमें मिल रहा है थर्टी टू फिफ्टी परसेंट के आसपास में, यानी कि तीस से पचास परसेंट सभी शेयर अभी गिरे हुए हैं। अगर मान के चलो चौदह हज़ार Nifty जाती इन केस, तो देखिए जो नेक्स्ट आपका शेयर के अंदर गिरावट होने वाली थी वो होने वाली थी thirty to sixty to seventy percent, यानी कि ये रेशो आप लेके चल सकते हैं, यानी कि बाजार एक तरीके से हम कह सकते थे कि क्रैश हो जाता इस सिचुएशन में। तो दोस्तों अगर हम बात करते हैं मार्च की, मार्च में देखिए कुछ ब्रोकरेज हाउस की तरफ से ना जो है कुछ न्यूज़ भी निकल के हमें यहाँ पे आई थी।
और वैसे तो लोगों का अंदाजा।
जो Nifty फिफ्टी है ना, Nifty फिफ्टी का जो टारगेट है वो देखिए यहाँ पे बताया था बीस हज़ार दो सौ के आसपास जो है टच कर सकता है दिसंबर 2022 तक। और ये जो न्यूज़ है ये रिलीज़ हुई थी दोस्तों मार्च में, मार्च 2022 में, मार्च 2022 में जो है ये न्यूज़ रिलीज़ हुई थी। लेकिन देखिए अगर अभी फ़िलहाल मार्केट की हम कंडीशन देखें, क्योंकि देखिए एक तो दो बार इंडिया के अंदर भी रेपो रेट जो है इंक्रीज़ हुआ है, और दूसरी सबसे इम्पोर्टेंट बात आती है कि भाई फूड पे एक क्राइसिस आया है, जैसे रशिया और यूक्रेनिया का जो वार हुआ है जब से लेके तब से लेके अब तक, तो एक फूड के ऊपर जितने भी पूरा का पूरा जो फूड सेक्टर है वहाँ पे एक क्राइसिस हमें आते हुए दिखाई दिया है। तो देखिए हम ये मान के चल सकते हैं कि देखिए ये जो लेवल है ये तो बिल्कुल अभी नहीं आ सकते। अगर हम बात करते हैं 2023 की, तो देखिए दो हज़-, दो हज़ार तेईस में हो सकता है कि Nifty में ये लेवल आपको देखने को मिल सकते हैं। लेकिन देखिए वहीं कुछ बहुत सारे ऐसे स्टॉक भी होंगे जहां आपका पैसा बनने की प्रोबेबिलिटी जो है ज़्यादा रहेगी।
अगर हम बात करते हैं किस ब्रोकरेज हाउस ने जो है इतने बड़े टारगेट दिए थे दोस्तों, वो देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एक्सिस सिक्योरिटीज़ ने। यहाँ पे एक्सिस सिक्योरिटीज़ की अगर बात करते हैं तो देखिए उन्होंने जो है इतने लंबे और इतने बड़े टारगेट दिए थे ताकि देखिए, क्योंकि देखिए जब इतने बड़े बड़े ब्रोकरेज हाउस कुछ देख के ही जो है इतना बड़ा आउटलुक देते हैं कि भाई हाँ बाजार यहाँ तक भी जा सकता है। और वहीं अगर हम बात करते हैं कुछ शेयर्स की, तो देखिए उन्होंने कुछ शेयर्स के अंदर भी आ, बोला कि भाई देखिए इन शेयर्स के अंदर आप निवेश करके चल सकते हैं। और देखिए ये चीज़ें मैंने पहले भी बताई थी। देखिए मार्केट जो है एक वोलेटाइल सेशन से गुजरेगा कुछ टाइम तक, और यहाँ पे दोस्तों क्या होगा, जैसे ऊपर जाएगा ना यहाँ पे इन लेवल्स पे क्या होगा, एक सेलिंग आएगी और इन लेवल्स पे बाइंग आएगी। ये बाइंग जोन आपका हमेशा बना रहेगा। तो देखिए यहाँ पे आपको इन्वेस्ट करके चलना है, आप चाहे ट्रेडर हैं चाहे इन्वेस्टर हैं, और अगर मान के चलो थोड़ा बहुत प्रॉफिट लेके आप एग्जिट करना चाहते हैं तो इस पॉइंट पे यहाँ पे आपको एग्जिट करना होगा। तो वहीं दोस्तों कुछ शेयर्स की अगर हम बात करें जो देखिए आगे आने वाले टाइम में जो है यहाँ पर जो है एक अच्छा खासा रिटर्न आपको कमा के दे सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले निकल के आता है टीसीएस। देखिए टीसीएस बहुत ज़बरदस्त कंपनी है, रिटर्न रिजल्ट फंडामेंटली टेक्निकली बहुत ज़बरदस्त कंपनी है, इसको बिल्कुल यहाँ पे नहीं छोड़ा जा सकता इन लेवल्स पे भी। वेदांता की बात करते हैं तो देखिए ये भी स्टील सेक्टर की बहुत ज़बरदस्त कंपनी है, बहुत सारे एक्विजिशन इनकी तरफ से हमें दिखाई दिए हैं और नई रेस में भी जो है ये शामिल हो रहे हैं आने वाले टाइम में। कोल इंडिया बहुत अच्छे खासे रिटर्न हमें दिखाई दिए हैं, क्योंकि देखिए कोल की जो भरमार है, कोल की जो क्राइसिस है वो इंडिया के अंदर आते हुए दिखाई दिया था। सेल की बात कर लेते हैं और एसबीआई की बात कर लेते हैं। तो देखिए ये सभी शेयर वो शेयर हैं, चुनिंदा शेयर हैं जिनको बिल्कुल भी नहीं छोड़ा जा सकता इन लेवल्स के ऊपर। अगर हम कुछ मिड कैप शेयर्स की बात कर लेते हैं तो देखिए वहाँ पे आते हैं आपके ऑयल इंडिया कंपनी की बात कर लेते हैं, वहीं केनरा बैंक। देखिए बैंक को तो हमेशा आपको रडार पे रखना है। डालमिया भारत बहुत ज़बरदस्त कंपनी है, persistent, Chola investment and finance. तो देखिए ये कंपनी वो कंपनी है जिनको आपको बिल्कुल देखिए अगर हम पिछले कुछ टाइम की बात करते हैं तो जहां पे पैसा बनाए ना दोस्तों वो है सिर्फ mid cap company. Mid cap company और स्मॉल कैप कंपनी, इन्हीं के अंदर बहुत ज़बरदस्त पैसा बनता हुआ हमें दिखाई दिया। कई गुना कई गुना triple X four X times जो है रिटर्न यहाँ पे मिले हैं। तो देखिए इन कंपनीज को बिल्कुल भी नहीं छोड़ जो है छोड़ के चला जा सकता। और अगर वहाँ बात करें हम स्मॉल कैप कंपनीज की तो देखिए स्मॉल कैप कंपनीज में आ जाती है आपकी फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज। जैसे जैसे कंस्ट्रक्शन बढ़ रही है तो वहाँ पे वायर्स का काम भी है बहुत ज़बरदस्त तरीके से बढ़ रहा है। बिरला सॉफ्ट की बात कर लेते हैं तो वो कंपनी भी बहुत अच्छी खासी हमें यहाँ पे देखने को मिलती है। चंबल फर्टिलाइजर, देखिए गवर्नमेंट का बहुत ज़बरदस्त जो है फोकस इस इंडस्ट्री के ऊपर बना हुआ है। फूड इंडस्ट्री हम कह सकते हैं या फिर हम कह सकते हैं एग्री इंडस्ट्री के ऊपर बहुत ज़बरदस्त फोकस इंडिया का बना हुआ है। रेडिंगटन बहुत ज़बरदस्त शेयर है। गुजरात नर्मदा वैली फर्टिलाइजर, तो देखिए ये वो स्टॉक है जो आगे आने वाले टाइम में दोस्तों बहुत अच्छा खासा रिटर्न हमें यहाँ पे कमा के देने वाले हैं। इन कंपनीज को बिल्कुल भी नहीं छोड़ा जा सकता। और देखिए जितना डिप मिले, बाजार देखिए क्या कहता है, देखिए आज बाजार गिरा हुआ है, कल भी हो सकता है बाजार गिरे, लेकिन देखिए परसों बाजार को उठना ही पड़ेगा। इंडिया एक बहुत ज़बरदस्त डेवलपिंग कंट्री है, यहाँ पे बहुत मौके हैं। तो ये जो चीज़ें हैं ना, आप थोड़ा सा अगर मार्केट के अंदर इन्वेस्ट करते हैं तो देखिए बिल्कुल भी घबराएं ना, थोड़ा सा लॉन्ग टर्म का सोच के चलें, अच्छा खासा Investment करें डिप में और अच्छे शेयर्स को यहाँ पर पिक करें, तो देखिए पैसा आपका इस मार्केट के अंदर बनेगा।